नमस्ते विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका RPSC adda digital learning platform पर। और जैसा कि आप सब मुझे स्क्रीन पर देख रहे होंगे, आप सबके लिए एक और जानकारी लेकर इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से एक बार पुनः आप सबके सामने मैं उपस्थित हुआ हूं। और वो जानकारी क्या है, एचपी से जुड़ी हुई, यानी कि Himachal Pradesh Post Graduate, यानी कि अगर आप hp pgt की तैयारी कर रहे हैं तो उसका सिलेबस क्या रहने वाला है और किस तरीके से एग्जाम का पैटर्न चलता है, ठीक है ना, वो सारी स्ट्रेटेजी जो है वो आपसे मैं यहाँ पर शेयर करने वाला हूं। साथ में सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगी, ये यहाँ पर थोड़ा इंपॉर्टेंट रहता है। सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो पेपर वन के बाद पेपर टू, फिर एज का क्राइटेरिया और सब कुछ देख के किया जाता है। तो आइए पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं बताने वाला हूं कि किस तरीके से सिलेबस डिस्कशन रहेगा, ठीक है, स्क्रूटनी कैसे होगी एग्जाम में, then आपका जो है वो पैटर्न के साथ साथ सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, और बहुत सारी बातचीत जो बातें जो हैं इस एग्जाम से जुड़ी हुई हैं वो सारे जो है वो आपसे मैं शेयर करना चाह रहा हूं। तो लास्ट तक इस सेशन के अंदर आप जो है वो बने रहिए, ठीक है। साथ में आपको मैं बता दूं, we are also on our Telegram and WhatsApp channel. हम हमारे टेलीग्राम WhatsApp चैनल दोनों पर हैं और दोनों को आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो दोनों के ही स्कैनर जो हैं वो आपके लिए यहाँ पर स्क्रीन पर अवेलेबल हैं। मैं स्क्रीन से साइड पे आ गया हूं ताकि आप जो है वो आराम से यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेकर जो है वो हमारे चैनल्स को ज्वाइन कर सकें और चैनल तक आप पहुंच सकें। साथ में आपको बता दूं, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को डायरेक्टली जो है वो अगर देख रहे हैं तो वो चैनल है हमारा at the rate R P S C underscore adda, इसको जो है वो भी आप सर्च करके हमारे टेलीग्राम चैनल पर जो है आप जा सकते हैं और वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोनों ही ऑप्शन जो है आपको यहाँ पर मैंने दे दिए हैं, ठीक है। तो बिना किसी देरी के हमारे टेलीग्राम चैनल को जो है आप यहाँ पर ज्वाइन कर दीजिए, ठीक है। चलते हैं आगे। अब जो है आपको मैं बताने वाला था, तो आपको यहाँ से ध्यान से समझना है और सुनना है कि एग्जाम की स्कीम क्या होगी। सबसे पहले जो मैं आपको बताने वाला हूं कि एग्जाम की स्कीम जो है वो क्या होगी, ठीक है। एग्जाम की स्कीम से अगर मैं बात करूं तो किस तरीके का एग्जाम है, क्या कंप्यूटर बेस्ड है, क्या ऑफलाइन है, या किस तरीके का पैटर्न है, वो सब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो देखो, selections to various class three post falling under the purview of the commissioner by made as per the rules instruction of the government which presently stipulate that the same shall be done in on the basis of written examination test, computer based test। यानी कि सबसे पहले अगर बात करें तो यहाँ पर एग्जाम जो होगा वो क्या होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है। ओब्लिक ऑफलाइन कर रखा है यहाँ पे, ठीक है ना। तो इनका जो क्लियरिटी है कि कंप्यूटर बेस्ड या ऑफलाइन दोनों में से एक बेसिस पे होगा। In such all cases selection will be done by the commission by subjecting the applications of two types of papers, ठीक है ना। इसमें दो पेपर होंगे जो आगे की स्लाइड में आपको मैं बताने वाला हूं कि कौन से पेपर में क्या क्या आएगा। तो दोनों ही जो पेपर होंगे, एक तो होगा इसको हम जनरल अवेयरनेस या जीके के रूप में ले सकते हैं, और दूसरा होगा सब्जेक्ट्स का, जो सबके अलग अलग होंगे, ठीक है ना। तो दोनों के पेपर के बेसिस पर जो है, यानी कि वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, उसके बेस पर जो है वो सिलेक्शन प्रोसेस आपकी रहने वाली है। साथ में क्या बताया कि नेगेटिव मार्किंग होगी, क्लियर बता रखा है, with negative marking for incorrect wrong answers in the following manner, यानी कि आप जैसे ही नेगेटिव जो है क्वेश्चन को गलत करते हैं तो नेगेटिव मार्केट भी मार्किंग जो है वो भी यहाँ पर आपको रहने वाली है। तो आपको क्वेश्चंस को करते करते समय बिल्कुल ध्यान रखना है कि आपका जो क्वेश्चन है वो आप जब श्योर हो जाओ कि ये क्वेश्चन फाइनली सही है तभी आपको करना है, रिस्क नहीं लेना है ज्यादा, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग से जो है वो आप अच्छा करते हुए भी कुछ नेगेटिव की वजह से आप जो है वो मेरिट लिस्ट से काफी आउट हो जाओगे। ठीक है, अब बात करते हैं पेपर वन की। अभी बात हुई थी अपने पेपर टू होंगे और दोनों के बेसिस पर सिलेक्शन रहेगा। तो पहले हम समझ रहे हैं कि पेपर वन में क्या है, फिर पेपर टू, देन हम बात करेंगे कि हमारा पूरा सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। ठीक है, तो देखिए a computer based test CBT और offline screening test of one hour duration consisting of fifty questions। मतलब इन्होंने क्या बोला कि या तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, पहले बता दिया मैंने प्रीवियस स्लाइड में, या ऑफलाइन ओएमआर के रूप में एग्जाम होगा। ठीक है, ऑफलाइन का मतलब मल्टीपल है तो क्या रहेगा जनरली ओएमआर, या इसको मैं लिख लेता हूं सीबीटी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा या ओएमआर के रूप में होगा, दोनों में से एक पैटर्न आपका रहने वाला है। और उसका फर्स्ट पेपर का आवर क्या रहेगा, वो रहेगा वन आवर, यानी कि एक घंटे का पेपर होगा जिसमें फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे और हैविंग हंड्रेड मार्क्स। यानी कि आपको याद रखना है आपके जो क्वेश्चंस होंगे वो फिफ्टी होंगे और एक क्वेश्चन दो दो मार्क्स का होगा, तो आपके टोटल मार्क्स कितने हो गए, हंड्रेड हो गए। क्लियर आपको यहाँ पे? ठीक है, अब क्या क्या है इसमें पूरा आपको मैं समझा देता हूँ। General knowledge of Himachal Pradesh thirty marks का, क्योंकि हम hp pgt की बात कर रहे हैं, हमने पहले ही क्लियर कर दिया था hp pgt, तो आपका जो जीके जो है हिमाचल प्रदेश का वो थर्टी मार्क्स का रहने वाला है। ठीक है, देन आपका क्या रहेगा, general knowledge of national and international affairs, यानी कि जिसको हम कह सकते हैं कि जो हमारे करंट अफेयर्स होगा, करंट अफेयर्स होगा जो दोनों होगा, नेशनल भी होगा और इंटरनेशनल भी होगा, याद रखना है आपको। तो ये कितना रहेगा आपका थर्टी मार्क्स का। देन आपके knowledge of Hindi language, knowledge of English language, यानी कि हम कह सकते हैं कि ट्वेंटी का आपका हिंदी का नॉलेज है और ट्वेंटी का आपका इंग्लिश का नॉलेज है। तो मिला दीजिए आप कितने मार्क्स का हो गया, हंड्रेड मार्क्स का आपका जो पेपर है यहाँ पर हो गया है। क्लियर आपको यहाँ पर? ठीक है, this paper will be a qualified paper only and candidates are required to obtain thirty five percent marks in the paper. ये बोल रहे हैं कि ये पेपर सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर होगा, मतलब आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है इस, इस वाले पेपर में। अगर इस पेपर को क्वालिफाई करना है तो क्लियर बता रखा है कि इसमें आपको ऑब्टेन थर्टी फाइव परसेंट, यानी कि अगर आप सोच लीजिए कि आपका हंड्रेड मार्क्स का पेपर है तो इसका थर्टी फाइव परसेंट यानी कि पैंतीस नंबर जो है वो आपको इसमें लाने हैं। क्लियर आपको हो गया यहाँ पर सब कुछ? ठीक है, तो हंड्रेड मार्क्स के पेपर में से थर्टी फाइव मार्क्स अगर आप लाते हैं, मीन्स आपके अगर थर्टी सिक्स मार्क्स में आ गए तो आप क्या कहलाएंगे, इसमें क्वालिफाइड कहलाएंगे। और अगर आपके थर्टी फोर मार्क्स आ रहे हैं तो आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे, भले अगले एग्जाम में आपका अच्छा स्कोर हो जाए। ठीक है, यहां तक आपको सारा क्लियर है। चलते हैं नेक्स्ट अपन। देखो पेपर टू क्या कह रहा है, पेपर आप टू आपसे यूं कह रहा है कि ये जो होगा वो सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, जिसको बोला जाएगा यहाँ पर सेट। क्लियर हो आपको? एक सेट होता है स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट, वो नहीं, यहाँ पर सेट अलग है, यहाँ पर ये है सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट। ठीक है, ऑफ टू आवर्स, वो वन आवर का पेपर था तो ये कितने आवर का हो जाएगा, टू आवर्स का हो जाएगा, ये हंड्रेड मार्क्स का होगा। Having hundred marks as per the syllabus to be, मतलब ये भी हंड्रेड मार्क्स का, वो भी हंड्रेड मार्क्स का था, ठीक है। अब यहाँ पर समझना मेन मेन चीजें क्या होगी, एक ही स्लॉट में या सिंगल स्लॉट के अंदर ये सेम क्वेश्चन पेपर जो है वो लिया जाएगा, ठीक है, for different slot for different set of question paper, यानी कि जो जो सबके अलग अलग डिफरेंट क्वेश्चन पेपर होंगे उसके हिसाब से ये लिया जाएगा। और यहाँ पर स्क्रूटनी का जो इंपॉर्टेंट है वो आपको मैं समझा देता हूँ, बाकी इस स्लाइड में मेन इंपॉर्टेंट यही बात है। क्या है देखो, ये कह रहे हैं कि नंबर ऑफ पोस्ट एडवर्टाइज्ड, तो इन्होंने बोला कि अगर फर्स्ट टू फाइव पोस्ट है, फर्स्ट टू फाइव पोस्ट है तो उसके लिए क्या होगा कि वन इस टू टू में लिया जाएगा, one is to two plus two. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर पांच पोस्ट हैं तो पांच का दो गुना होता है दस, प्लस टू और उसमें लिए जाएंगे, ये आपको विशेष ध्यान रखना है। और अगली जो छह से ऊपर अगर कोई पोस्ट है किसी में तो उसमें वन इस टू टू ही रखा जाएगा आगे, ठीक है। तो फर्स्ट टू फाइव पोस्ट के लिए हो जाएगा one is to two plus two, then six से अगर अबोव पोस्ट है तो उसके लिए क्या हो जाएगा only one is to two. इस ये थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा ध्यान रखना है कि एचपी के अंदर जो है वो स्क्रूटनी का तो क्या तो क्राइटेरिया यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है, ये आपको यहाँ पर विशेष रूप से ध्यान में रखना है। अब जो इंपॉर्टेंट बात आ रही है कि सिलेक्शन किस बेस पे होगा, जो मैं आपको स्लाइड में मैंने बताया था स्टार्टिंग में ही कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, वो आपको डायरेक्टली मैं बता दूं। तो देखो दो पेपर हो गए, तो दोनों पेपर में क्या बोला इन्होंने कि final order of merit shall be determined in accordance with highest marks secured in the paper two, यानी कि पेपर टू के अंदर आपके हाईएस्ट मार्क्स आते हैं तो उसके बीच में बेस पे कैंडिडेट को सेलेक्ट किया जाएगा। यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया। फिर क्या बोला पता है कि अगर in any case in any case the marks of two or more candidates are equal, अगर दो, ठीक है ना, अगर मान लो दो या दो से ज्यादा कैंडिडेट है और उनके मार्क्स अगर इक्वल हो रहे हैं किसमें, सेकंड पेपर के अंदर, तो फिर क्या बोला, then the candidate securing more marks in paper one will be placed above the candidate securing less marks in the same. यानी कि अगर मान लो दो से ज्यादा स्टूडेंट के पेपर टू में मार्क्स ज्यादा आ गए, सेम आ गए मतलब, ठीक है ना, दो से ज्यादा स्टूडेंट्स के पेपर टू में सेम मार्क्स आ रहे हैं, तो फिर ये बोलते हैं कि फिर ये देखा जाएगा कि पेपर वन में ज्यादा किसके आ रहे हैं, तो पेपर वन में जिसके ज्यादा मार्क्स आ रहे होंगे ना वो विद्यार्थी पेपर टू वो इक्वल वाले से ऊपर हो जाएगा जिसके पेपर टू में हाईएस्ट आ रहे होंगे। क्लियर हो गया आपको, यहां तक क्लियर हो गया। अब आगे वापस सेम क्या बोला पता है, अगर पेपर वन के जो है मार्क्स वो भी सेम हो रहे हैं तो फिर इन्होंने यूं बोला कि in case the age is also, ठीक है ना, तो उसमें क्या बोला कि जो ओल्डर एज वाला होगा, ओल्डर एज वाला जो होगा वो जो है वो यंगर एज वाले की एज के ऊपर रिप्लेस किया जाएगा। यानी कि सबसे पहले ये बोल रहे हैं कि अगर मान लो दो कैंडिडेट के दो से सेकंड पेपर के अंदर अगर दो से ज्यादा कैंडिडेट के सेम मार्क्स आ रहे हैं तो फिर पेपर वन देखा जाएगा। अब पेपर वन के अंदर भी क्या हो रहा है, सेम हो गए, तो फिर इन्होंने क्या बोला कि जो ज्यादा एज में है उसको प्रायोरिटी दी जाएगी। यहाँ तक क्लियर हो गया। लेकिन आगे एक बात और इंपॉर्टेंट बोली, in case the age is also same, अगर यहाँ पर एज भी सेम हो रही है तो क्या बोला है कि क्या बोला है, फिर बोलते हैं कि having more marks in the essential qualification exams will be placed above the candidate having less marks. तो फिर जो क्वालिफाइंग एग्जाम जो है उसमें जिसके हाईएस्ट मार्क्स आ रहे हैं उसके बेस पर जो है वो स्क्रूटनी और सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर की जाएगी। तो पूरा सिस्टमेटिक तरीके से जो है वो आपको एग्जाम से रिलेटेड मैंने आपको पेपर बता दिया। यहाँ पर तो नॉर्मल इंफॉर्मेशन है कि आपको ब्लैंक एंड ब्लू दोनों ही पेन से आप ओएमआर को भर सकते हैं। अगर ऑफलाइन होता है तो, कंप्यूटर बेस्ड होता है तो कोई दिक्कत है नहीं। अगर एग्जाम, क्योंकि दोनों ही प्रोसेस देखो अभी क्लियर नहीं किया है एचपी में, दोनों ही बोल रहे हैं कि या तो सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम भी हो सकता है टेस्ट या ऑफलाइन भी हो सकता है, लेकिन अगर ऑफलाइन होता है ओएमआर पे तो ब्लैक और ब्लू दोनों ही चलेगी, ठीक है ना। और बाकी की चीजें वो जो है मैंने बता दी कि नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहने वाली क्लियर रखा है, there shall be negative marking in the objective type screening test और एग्जामिनेशन, ठीक है। तो इसमें खाली वही बात थी। और अब आपको मैं बता दूं, अगर आप hpsc pgt commerce की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि आपके हिमाचल प्रदेश में फर्स्ट ग्रेड की जो है pgtcommerce की आप अगर प्लानिंग कर रहे हैं और तैयारी कर रहे हैं और अभी तक आपने कहीं ना कहीं देरी कर दी है और आप सोच रहे हैं कि अब क्या करें, तो कहीं पर भी आपको जाने की जरूरत नहीं है। आपको सीधा कहाँ आना है, RPSC adda के ऑफिशियल चैनल पे आना है और यहाँ पर आपको मिलेगा मात्र वन ट्रिपल नाइन के अंदर हमारा ये कोर्स, जो कि देखिए इससे तीन गुना प्राइस पे नीचे आपको दिख रहा होगा, वो आपको जो है <coughs> ढाई से तीन गुना वाला इतना डिस्काउंटेड करके हम आपके लिए वन ट्रिपल नाइन के अंदर लाए हैं, जहां आपको हमारे कोर्स में फीचर्स क्या मिलने वाले हैं, आपको बाइलिंगुअल वीडियो लेक्चर्स मिलने वाले हैं, बाइलिंगुअल ई नोट्स एंड PDF मिलेगी, chapter wise test and quizzes हम आपको दे रहे हैं, आफ्टर सेल सपोर्टिंग टीम हमारे यहाँ पर रहेगी और हिंदी इंग्लिश में सेपरेट नोट्स हम जो है आपको दे रहे हैं। अगर आपको लगे कि सर स्क्रीन पर कहीं पर भी नंबर शो नहीं हो रहे हैं तो आफ्टर जो सपोर्टिंग टीम जो है हमारी, जो नॉन टीचिंग स्टाफ है, उनके मैं आपको कॉन्टेक्ट यहाँ पर दे रहा हूँ, ताकि आप इस कोर्स को परचेज करने में कोई क्वेरी आ रहा है आपको तो आप जो है आराम से इसको परचेज कर सकें। तो nine five eight seven two three zero three zero three पे आप कॉल कर दीजिएगा। नाइन ए एम से सिक्स पी एम तक हमारा ऑफिशियल जो आवर है उसमें कॉल करके आप अपनी क्वेरी को दर्ज करवा सकते हैं, ताकि आप जो है कहीं पर भी बिना किसी बाधा के आप प्ले स्टोर से डाउनलोड तो कर दें, लेकिन आगे की प्रोसेस में कोई इशू आता है तो वो मैंने आपको नंबर दे दिए हैं। तो इस तरीके से hp pgt का पूरा सेशन आपके इस सामने इस सेशन के माध्यम से मैंने रखा है। तो निश्चित रूप से मैं मानता हूं कि मेरी जानकारी के अनुसार आपको ये समझ में आ गया है और आप अपनी तैयारी करने के लिए प्लान कर रहे हैं और कर चुके भी होंगे, ठीक है ना। तो सेशन अच्छा लगा है तो निश्चित रूप से अपने फ्रेंड्स को, अपने टीम में कोई भी तैयारी कर रहा है तो उनको शेयर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और कोर्स को आज ही परचेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, जब भी हमारा आगे का प्लान होगा तो नए नए सेशन के साथ, नई एनर्जी के साथ हम मिलते हैं। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।